हाँ मित्रों नमस्कार, आपको आज paryayvachi Part- 2 की वीडियो लेकर आ रहा हूं और इसमें आपको कुछ नवीन शब्दों की पर्यायवाची मिलेगी। मित्रों एसआई दरोगा की वैकेंसी आ चुकी है, आज आप पेपर में देखे भी होंगे और आज विज्ञापन निकला है कि अक्टूबर के माह में नई वैकेंसी आ रही है। तो दरोगा को ध्यान में रखते हुए पर्यायवाची से 3 से 4 प्रश्न होते हैं। उन 4 प्रश्नों को सिक्योर करने के लिए डॉक्टर सुनील बिजला आप सबकी सेवा में उपस्थित है। मैं डॉक्टर सुनील बिजला आपके अपने यूट्यूब चैनल ATULYA ACADEMY पर स्वागत करते हैं। आइए फिर चलते हैं पर्यायवाची के उस सिलसिले को पार्ट 2 यानी भाग दूसरे को लेकर आगे बढ़ते हैं। तो इसी क्रम में आप देखें कि अगली जो पर्यायवाची हमारे सामने आ रही है इसे चोर कहते हैं। मजाक मत करना दादा लोग, पर्यायवाची लेना है समझो। तो चोर हो कोई भी, चोर के भी पर्यायवाची पूछ लेता है, तो जरा देखते हैं, मोहब्बत की बात है। अब चोर में देखें तो चोर को और क्या कहा कह सकते हो, याद करना है, बहुत मजा दे गया। अगर चोर को इतने नाम से कहते, अगर चोर को चोर कहोगे तो बुरा मान जाएगा, लेकिन कसम से अगर उसको कह दोगे दर, अगर आप उसको कह दिए कि खनक, मजा आ जाएगा, उसको कहे खनक है तो कुछ होगा। तो अब यह देखते हैं चोर नंबर 1 में इसको कहा जाता है तस्कर। क्या कहा जाता है? तस्कर। चोर को ही का पर्यायवाची तस्कर है। तस्कर के साथ साथ इसको दस्यु भी कहा जाता है, दस्यु। इसके साथ साथ इसको रजनीचर भी कहते हैं। क्या कहते हैं? रजनीचर भी, रजनीचर भी कहा जाता है। रजनीचर के साथ साथ इसे मोशक भी कहते हैं। मोशक मतलब जो खत्म कर दे, तो ये मोशक भी कहा जाता है। मोशक के साथ साथ इसे कुंभिल भी कहा जाता है। क्या कहते हैं? कुंभिल। कुंभिल भी इसको कहते हैं। तत्पश्चात अगर आप देखें तो इसी को खनक भी कहते हैं। खनक, खनक के साथ साथ इसको साहसिक भी कहा जाता है। साहसिक, साहसिक भी कहा जाता है। तो ये पर्यायवाची जो हुई तस्कर, दस्यु, रजनीचर, मोशक, कुंभिल, खनक, साहसिक, ये चोर के पर्यायवाची हैं। चोर के पर्याय, पर्यायवाची के बाद एक और बेहतर पर्यायवाची आ रही है जिसे आप जल के नाम से जानते हैं। तो जल को और क्या-क्या कहा जा सकता है जरा वो देखिए। जल को नीर कहा जाता है। नीर के साथ साथ इसको सलिल भी कहते हैं। सलिल के साथ साथ अगर आप देखें उदक भी कहा जाता है। उदक के अतिरिक्त अगर आप देखें इसी को पानी भी कहते हैं। पानी के साथ साथ इसे अंबु भी कहते हैं। अंबु के साथ साथ देखें तो इसे तोय भी कहा जाता है। तोय के साथ अगर पानी को देखें तो पानी को जीवन भी कहते हैं। जीवन के साथ साथ अगर देखें तो इसे वारी भी कहा जाता है। वारी के साथ साथ इसे पय भी कहते हैं। पय के साथ साथ इसे अमृत भी कहते हैं। अमृत के साथ साथ इसको मेघ पुष्प भी कहते हैं। क्या कहते हैं भैया? मेघ पुष्प भी कहते हैं। इसके साथ साथ इसको अम्ब भी कहा जाता है।
इस अम्ब के साथ साथ इसको अगर देखें तो रस भी कहते हैं, और इसको साथ साथ इसको देखें तो अमीय भी कहा जाता है, और कहीं कहीं इसको अमी कह देते हैं। तो ये जो पर्यायवाची है, ये सबकी पर्यायवाची जो है वो जल है। मित्रों, सल सरस सलिल अड्ड बड्ड किताब मत पढ़ा करो, आज तक पता ही नहीं रहा होगा सरस सलिल मतलब क्या होता है। सरस माने सरल और सलिल माने पानी, समझो? तो सलिल का मतलब क्या हुआ? पानी। तो मोहब्बत होनी चाहिए आपसे। नेक्स्ट बढ़ते हैं इसी संदर्भ में। अब जब जल जान ही लिए हैं तो यमुना भी देख लें। अभी हमने गंगा का बताया ही है, और इस समय तांडव इलाहाबाद में खूब की है दादा लोग। यमुना भी बढ़ रही है, गंगा भी बढ़ रही है, बेचारे सब डूबे पड़े हैं। लेकिन कोई बात नहीं, हम डूबते डूबते पढ़ा रहे हैं, तो मोहब्बत तो नहीं देख रहा कितना निकल रहा पसीना। ये गंगा मैया और यमुना मैया का प्रताप ही है दादा लोग। देखो, और इस मेहनत को जाया नहीं जाना देना, दरोगा की वर्दी पहनना है, और वर्दी जब चढ़ेगी तो बिजला बढ़ेगा, बात समझे? बढ़ाओ, आगे बढ़ते हैं। जब हम पहुंच गए यमुना पे, तो अब यमुना के पुल पे देखिए बहुत कांड होता है, कूद जाते हैं, मर जाते हैं, पता नहीं क्या क्या करते हैं, लेकिन आपको पर्यायवाची जानना, कूदना नहीं है, समझो। तो जरा देखते हैं, इसी को कहा जाता है सूर्य सुता। क्या कहा जाता है? सूर्य सुता। इसी को कहते हैं सूर्य तनया। क्या कहते हैं दादा लोग? सूर्य तनया। इसी को वास्तव में कालिंदी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कालिंदी कहा जाता है। और इसके साथ साथ इसी को अर्कजा कहते हैं। कौन सा जा? अर्कजा कहते हैं। और साथ ही साथ इसी यमुना को ही कृष्णा कहा जाता है। तो कृष्णा के साथ साथ इसको रवि तनया भी कहा जाता है। रवि तनया के साथ साथ इसे काल गंगा भी कहा जाता है। कौन सा गंगा भैया? काल गंगा भी कहा जाता है। काल गंगा के साथ साथ इसको सूर्यजा भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सूर्यजा भी कहा जाता है। सूर्यजा के बाद अगर हम पहुंचे तो इसी को वास्तव में देखें तो तरणी नहीं, अगर देखें तो कुछ भूल रहा हूं, इसको भानुजा भी कह देते हैं। क्या कह देते हैं? भानुजा भी कहते हैं। तो ये तो हो गए आपकी यमुना की पर्यायवाची। इस यमुना के पर्यायवाची के बाद अगर हम थोड़ा सा और आगे बढ़ें तो स्पष्टता पाएंगे कि और भी कुछ इतनी महत्वपूर्ण हमारे पास पर्यायवाची हैं जिनका जानना बहुत आवश्यक है। तो यमुना के बाद जो हम पर्यायवाची देखने चल रहे हैं उसे तालाब कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तालाब कहा जाता है। यानी तालाब की पर्यायवाची, यानी कि तालाब को और कितने ढंग से, कितने नामों से जाना जाए उसकी बात करते हैं। तो तालाब को वास्तव में सर कहा जाता है। सर के साथ साथ इसको सरोवर भी कहते हैं। सरोवर के अतिरिक्त इसे तड़ाग कहा जाता है। तड़ाग के अतिरिक्त इसे ह्रद कहते हैं। ह्रद के इस अतिरिक्त इसको पुष्कर कहते हैं।
अगर हम देखें तो इसको क्या कहा जाता है? पुष्कर कहा जाता है। इसके साथ साथ इसको जलाशय भी कहते हैं। जलाशय के अतिरिक्त इसको पद्माकर भी कहा जाता है। पद्मा, पद्माकर, पद्माकर तो शायद गलत हो रहा है क्योंकि पद्माकर का मतलब यहां कमल से होगा। तो यहां देखें, अगला देखें तो पोखर, पोखर के अतिरिक्त यहां देखें कासार, कासार के अतिरिक्त इसको कहा जाता है ताल। गाँव में कहते हैं ना भैया तालाब में देखियो का लगा हुआ है, इसी को सरसी भी कहते हैं। तो सरसी, ताल, कासार, पोखर, जलाशय, पुष्कर, हृद, तड़ाग, सरोवर, सर तालाब के पर्यायवाची है। इस पर्यायवाचियों के बाद अगली पर्यायवाची जो हम आप देखने चल रहे हैं इसे दास कहते हैं। तो दास की पर्यायवाची क्या क्या हो सकती है जरा वो देखें। तो इसी को कहा जाता है अनुचर। क्या कहा जाता है? अनुचर इसी को कहते हैं। इसी को चाकर कहते हैं, इसी को सेवक कहते हैं, इसी को नौकर कहते हैं, इसके साथ साथ इसी को भृत्य कहते हैं। भृत्य को ही किंकर कहा जाता है और इसी किंकर को परिचायक भी कहा जाता है या परिचारक भी कहा जाता है। और परिचारक के अतिरिक्त इसके भी और कई नाम मिल जाते हैं, लेकिन इतने से आप लोगों का कार्य हो जाएगा। दास के बाद अगर हम चलें तो आगे देवता की बात आती है कि देवता किसका पर्यायवाची है और कौन-कौन से हो सकते हैं। तो देवता के संदर्भ में अगर देखें तो देवता को सुर कहा जाता है। सुर के साथ साथ इसको, इनको अमर भी कहा जाता है, इनको देव भी कहा जाता है, इनको निर्जर भी कहा जाता है, इनको विबुध कहा जाता है, विबुध, इनको विबुध भी कहा जाता है, इनको त्रिदश भी कहा जाता है। त्रिदश के साथ साथ इनको आदित्य भी कहा जाता है। आदित्य के अतिरिक्त इनको गिरवाण कहा जाता है। गिरवाण के साथ साथ इनको अमृतेश भी कहा जाता है। मित्रों, ये तो देवता की पर्यायवाची हुई। देवता के पश्चात अगर हम चलें तो आपकी जो अगली पर्यायवाची है उसे नदी कहा जाता है। तो नदी की अगर हम देखें पर्यायवाची तो नदी की पर्यायवाची होती है सरिता। सरिता के साथ साथ इसे कहते हैं तटिनी। तटिनी के अतिरिक्त इसे कहा जाता है अपगा। अपगा के साथ साथ इसे कहा जाता है निम्नगा। निम्नगा के साथ साथ इसे कहते हैं निर्झरणी। निर्झरणी, निर्झरणी के साथ साथ इसे कहा जाता है कुल, कुल कशा, कुल कशा, कुल कशा। इसी को कहा जाता है तरंगिणी। क्या कहा जाता है? तरंगिणी। इसी को कहते हैं निम्ना। निम्ना, निम्ना को ही वास्तव में कहा जाता है वाहिनी। इसी को क्या कहा जाता है? वाहिनी। और इसी को कहते हैं स्रोतस्विनी, स्रोतस्विनी, स्रोतस्विनी। इसके साथ साथ इसी को कहा जाता है शैवाली, इसी को कहा जाता है शैलजा, इसी को कहा जाता है सिंधु, सिंधुगामिनी, और इसी को कहा जाता है शरी। तो मित्रों ये जो पर्यायवाची हैं, आपने देखा कि चोर का तस्कर, दस्क, रजनीचर, मोशक, कुंभिल, खनक और साहसी होता है। तो आपने दूसरे का देखा नीर सलिल उदक पानी अंब तोय जीवन वार्य पय अमृत मेघ पुष्प साथ ही अंभरस अमी अमी। यमुना का सूर्य सुता सूर्यतनिया कालिंदी अरिकजा कृष्णा रवितनिया कालंगा काल, कल, कालगंगा सूर्यजा भानुजा, ये यमुना के पर्यायवाची हैं। तो शर सरोवर तड़ाग हृदय पुष्कर जलाशय पोखर कषार और ये ताल, तो ये जो ताल शब्द है, ताल और सरसी, ये सब किसके तालाब के हैं। तो दास का अनुचर चाकर सेवक नौकर भृत्य किंकर परिचारक इसका पर्यायवाची है। तो देवता का शुर अमर देव निर्जर विबुध त्रिदश आदित्य और गिरवाण अमृतेश होता है। तो नदी नदी का सरिता तटनी अपगा निम्नगा निर्झरणी कुलकशा तरंगिणी निम्ना वाहिनी स्रोतस्विनी शैल शैल शैवालिनी शैलजा सिंधुगामिनी और शरी पर्यायवाची होते हैं। अब इसी सिलसिले में थोड़ा आगे बढ़ते हैं। आपने देखा अभी जो आपको मैंने बताया वो नदी था। अब नदी के बाद तो जो उसमें चलती है उसका पर्यायवाची जानना जरूरी है। भाई नौका का पर्यायवाची क्या होगा? तो नौका के पर्यायवाची अगर हम देखें तो होता है नाव, फिर होता है तरणी, तरिण, तरिणी, तरिणी, इसके साथ साथ इसको कहा जाता है जलयान। जलयान के साथ साथ इसे कहा जाता है, इसको कहा जाता है जनयान के साथ साथ जलयान के जलपात, जलपात, जलपात के साथ साथ इसे कहा जाता है तरी, तरी के साथ साथ इसे कहा जाता है बेड़ा, बेड़ा के साथ साथ इसे कहा जाता है डोंगी, डोंगी के साथ साथ इसे कहा जाता है पतंग, पतंग के साथ साथ यदि हम देखें तो इसको कहा जाता है नैया, नैया मोर खेवन हार प्रभु तुम। इसके साथ साथ नाका को नया, नौका को दारा भी कहा जाता है। तो ये पर्यायवाची नौका के हो गए। अब इस नौका के बाद जो अगली पर्यायवाची है उसको पत्नी कहते हैं। क्या कहते हैं? पत्नी। अच्छा ये भी खेवन हारे है भैया, बात समझो, पत्नी भी। तो पत्नी का पर्यायवाची देख लेते हैं। तो पत्नी को कहा जाता है भार्या। क्या कहा जाता है? भार्या। और इसके साथ पत्नी को कहते हैं दारा। और इसके साथ साथ पत्नी को कहते हैं गृहिणी, गृहिणी, और इसको साथ साथ इसे कहते हैं बहू, और इसके साथ साथ इसको कहा जाता है वधु, और इसके साथ साथ इसको कहा जाता है कलत्र। क्या है? कलत्र। इसके साथ साथ इसको कहा जाता है प्राण प्रिया। कौन प्रिया भैया? प्राण प्रिया। अब जान लो प्राण प्रिया न रहे तो फिर गड़बड़ है, सही बताओ। अब पूछो क्यों? कारण है उसका, उसका महत्वपूर्ण कारण है दादा लोग कि प्राण प्रिया की बात हो रही है, और मैं यमक अलंकार में कहूँ कि रूठा न करो मेरी जान, मेरी जान निकल जाती है। तो कहे मैं कहा है गुरु, कहा यमक अलंकार है सोच है। कहा कैसे? कहा कि मेरी जान मेरी जान दो ही बार आया है, लेकिन एक मेरी जान का मतलब प्राण से है और एक मेरी जान का मतलब प्रेमिका से है। तो गुरुजी यहाँ यमक अलंकार है। तो प्राण प्रिया से तो थोड़ा सावधान रहना। अच्छी चीज तो है, चीज क्या है, सहभागिनी है, साथ चलने वाली है, तो स्त्री चीज नहीं होती, समझ रहा? तो वो तो हमारे आपके माथे की तिलक है, वंदन करना चाहिए, बात समझ रहा? तो देवियों की पूजा होनी चाहिए दोस्तों। क्या पत्नी, क्या दूसरी पत्नी लड़की, क्या दूसरी स्त्री, सबका वंदन होना चाहिए, क्योंकि इनका वंदन हुआ तो देश का जय जयकार होगा, और जब देश बढ़ेगा तो अब कोई और बढ़े चाहे ना बढ़े, हम आप तो बढ़ ही जाएंगे ना वो। तो ये चीज है। तो प्राण प्रिया, तो प्राण प्रिया के बाद अगर हम चले तो इसी को अर्धांगिनी भी कह देते हैं। अर्धांगिनी, अर्धांगिनी के साथ साथ इसी को कहा जाता है तिरिया, तिरिया इसी को कहते हैं। अच्छा गाँव हम कहते हैं तिरिया चरित्रम, गाँव का तिरिया चरित्र कोई न जाने भैया, इसी को भामा भी कहा जाता है। तो ये पत्नी का पर्यायवाची हो गया। पत्नी के बाद अगर हम आप देख लें तो हवा का भी पर्यायवाची हमें आपको जानना चाहिए। हवा का पर्यायवाची एक तो होता है वायु, दूसरा होता है समीर, तीसरा अगर हम देखें तो इसे मारुत कहते हैं। मारुत के साथ साथ इसे वात भी कहते हैं, वात कहते हैं। वात के साथ साथ इसे बयार भी कहा जाता है। बयार का इसके साथ साथ इसे प्रकंपन भी कहते हैं। प्रकंपन के साथ साथ इसे समीरन भी कहते हैं। क्या कहते हैं? समीरन भी कहते हैं। समीरन के साथ साथ इसे पवन भी कहते हैं। पवन के साथ इसे अनिल भी कहते हैं, और अनिल के साथ साथ इसे प्रकंपन भी कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रकंपन भी कहते हैं। तो मिश्रो, और इसके साथ साथ प्रभंजन भी कहते हैं, इसको प्रभंजन भी कहते हैं। तो प्रकंपन, प्रभंजन सब हवा के पर्यायवाची हैं। तत्पश्चात इसके आगे बढ़े तो हम अब इस कड़ी में आपके इस कड़ी में पक्षी पर्यायवाची लेकर आते हैं कि पक्षी की पर्यायवाची क्या होती है। तो पक्षी की पर्यायवाची होती है विहंगा। क्या होती है? विहंग। इसको विहग भी कह लेते हैं, तो विहग कहे या विहंग बात एक ही है। इसको खग भी कहते हैं, पखेरु भी कहते हैं, पखेरु के साथ साथ इसे परिंदा भी कहते हैं, परिंदा के साथ साथ इसको चिड़िया भी कहते हैं, और चिड़िया के साथ साथ इसे संकुत भी कहते हैं, संकुत के साथ साथ इसे अंडज भी कहते हैं, अंडज के साथ साथ इसे पतंग भी कहते हैं, और पतंग के साथ साथ इसे द्विज भी कहा जाता है। द्विज दांत को, ब्राह्मण को और पक्षी को कहा जाता है। तो मित्रों मित्रों इस तरह से आपने देखा कि नौका का मतलब नाव, तरणी, जलयान, जलपात, तरी, बेड़ा, डोंगी, पतंग। नैया का पर्यायवाची होता, दारा नौका का पर्यायवाची होता है, तो पत्नी का पर्यायवाची भार्या, दारा गृहिणी, बहुवधु, कलत्र, प्राणप्रिया, अर्धांगिनी, तिरिया, भामा होता है। तो हवा का पर्यायवाची वायु, समीर, मारुतवात, बयार, प्रकंपन, समीर, पवन, अनिल, प्रकंपन, प्रभंजन होता है। तो पक्षी का पर्यायवाची विहग, विहंग, खग, पखेरु, परिंदा, चिड़िया, शकुंत, अंडज, पतंग और द्विज मिलता है। मित्रों, इन सारी पर्यायवाचियों को हम आपको ले आ रहे हैं लगातार। हम आपसे अगले वीडियो में मिलेंगे और तब तक के लिए बस इतना ही। आपका पार्ट टू पर्यायवाची के आपके साथ जा रहा है। जैसे भी लगे कमेंट करिएगा और जो कुछ भी और आपकी मांग हो अवश्य लिखिएगा, आपकी मांग अवश्य पूरी की जाएगी। अब कोशिश की जाएगी कि अनवरत और लगातार आपके बीच में मेरी वीडियो पहुंचते रहे। तो ठीक है, चलते हैं ATULYA ACADEMY पर, आपसे फिर मुलाकात होती है। ये मेरे गर्व का विषय है। मेहनत के साथ इसको शेयर करिएगा, दूर तक पहुंचाइएगा। और हाँ, सेवा करना ही मेरा भाव है और सेवा के साथ आया हूं, तो आप सबका वंदन। बस आज इतना ही। नमस्कार।